लो भाईजान इधर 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 किधर जा चले हो? हाँ जी, क्या क्या फैसला? रुको रुके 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 जरा रुक, रुकते सही, रुक
एक मिनट एक मिनट ब्रेक ब्रेक पीछे ब्रेक किस बात की
रुको रुको रुको
क्या हो गया तुम्हें?
उसने ये कहा कि मैं मुसलमान हूँ, बाकी मेरे बहन भाई सब कादियानी है, सब कादियानी है, सब कादियानी है।
अभी उसने तो वो ज़ाहिर कलमा शरीफ पढ़ा है, बार बार यही इकरार किया है कि मैं मुसलमान हूँ और मुझे आप टाइम दें, मैं सारे प्रूफ लेके जो है वो जामिया नईमिया पहुँच जाऊँगा। अब ये हमारे जो हुक्काम बाला हैं ये भी उस वक्त हमारे साथ मौजूद थे।
जी। इस दौरान अगर वो फरार हो जाता है तो इसका जिम्मेदार कौन है?
आप कैसी ऐसी बात कर रहे हैं, फरार हो रहे हैं? उसने दस आदमियों के अल्लाह वालों की मौजूदगी में उसने कलमा पढ़ा।
अगर वो कलमा पढ़ता है और मिर्ज़े लानती का इनकार करता है तो हमें उसके साथ कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं, फिर वो हमारा मुसलमान भाई होगा। हम अपनी बहन के साथ खड़े हैं, साथ खड़े हैं, साथ खड़े हैं। अब अहकाम बाला की बात है कि वो कहाँ जाता कहाँ नहीं जाता। जब इनके पास पास बात पहुँची है, हमने उसको इनसे लेना है और किसी से नहीं लेना।
जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद आज़म अली नईमी, फ़ाज़िल जामिया नईमिया लाहौर, मुहाफ़िज़ान ख़त्म नबूवत पाकिस्तान के मरकज़ी अमीर की हैसियत से आपसे मुखातब हूँ। आप तमाम अहबाब ने सोशल मीडिया के ज़रिए जाना और आपके इल्म में हुआ कि एक हमारी बहन है Hina साहिबा, जिन्होंने ये रिकॉर्डिंग जो है ना वो सोशल मीडिया पे डाली कि मेरा दस साल पहले एक साहिब से शहजाद नामी, वो बताती हैं कि उससे मेरा निकाह हुआ, जो कि उसने अपने आप को मुसलमान बताया, लेकिन मुझे दस साल के बाद, जबकि मैं दो बेटियों की माँ भी बन गई हूँ, तो मुझे दस साल के बाद पता चला कि वो मिर्ज़ई है, कादियानी है, उसका इस्लाम के साथ जो है वो कोई ताल्लुक नहीं है और उसने जो है वो शायर इस्लाम का मजाक भी उड़ाया है। अभी हमारे साहिबान जो हैं, हमारे हिफाजती इदारों के ज़िम्मेदारान हैं, वो मौजूद थे। वो शहजाद नामी शख्स भी यहाँ पे आया और हमारी बहन भी अंदर तशरीफ़ फरमा है। उसका इस बात पे मुसिर है, वो वो इसरार कर रहा है शहजाद कि मैंने दो हज़ार आठ में इस्लाम कबूल कर लिया था। उस पर वो बहुत सारे उलमा मुख्तलिफ़ जमातों के, अहले हदीस के और दीगर मसालक के लोगों का वो नाम लेता है कि मैंने उन उलमा की मौजूदगी में जो है वो इस्लाम कबूल किया है, जिसका कि उसके पास कोई रिटर्न प्रूफ जो है वो नहीं है। अभी उसको जामिया नईमिया में जो कि मरकज़ इस्लाम है, अल्हम्दुलिल्लाह एक पुरअमन इदारा है, वहाँ पे उसको तलब किया गया है। तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा को हम वहाँ पे जमा करेंगे, वो आएगा वहाँ पे और दो हज़ार आठ से लेके अभी तक जो है अपने कबूल इस्लाम और अपने मुसलमान होने के जो उसके पास प्रूफ हैं वो देगा। अगर वो नहीं देता, हम अपनी तहरीर बनाएंगे, उस तहरीर पे उसके दस्तखत भी करवाएंगे, उससे जो है वो इकबाल भी करवाएंगे कबूल इस्लाम का भी, हुज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी आखिरी रसूल होने का भी, और फिर इस जहान में दुनिया के बदतरीन काफिर मिर्ज़ा कादियानी जो कि मरदूद है, काफिर है, लानती है, उस पर लानतों का भी सिलसिला उससे होगा। अगर वो ये सब कुछ करता है तो हमें कोई शौक़ नहीं है कि हम किसी।
मुसलमान को जो है वो धक्के से यानी ज़ोर से जो है ना हम उसको गैर मुस्लिम बनाएं। अगर वो मुसलमान है हम उसको welcome करेंगे। बाकी इनके जो घरेलू मामलात हैं हम उसको भी कुरान और सुन्नत और अपने कानून आईन पाकिस्तान की रोशनी में जो है वो सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। आप कोई सवाल कर सकते हैं?
ये बताएं अवाम को, ये बताएं कि अभी जो थाने के अंदर जितने भी उलमा कराम मौजूद थे उन्होंने अभी क्या तय किया?
जी।
क्योंकि अभी हमें इतलात हुई थी कि उसको यहाँ पे बुलाया गया, उनके मौलवी साहब आ गए थे सारे और वो यहाँ पे बैठ के कलमा पढ़ रहा था और उसके ऊपर जो प्रेशर इस वक्त डाला गया है, वो जो प्रेशर डाला गया उसकी बेसिक वजह क्या है?
जी। जी।
अब ये दोबारा क्या ऐसा होगा?
जी, मेरे साथ जो है
काम भी मौजूद है, आप भी ज़रा इस बात पर रोशनी डालिए।
मेरे साथ मौलाना शफ़क़त जमील साहब तशरीफ़ फरमाए हैं, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अज़ीम ज़िम्मेदार हैं, ये भी मौजूद थे। अभी उसने तो वो ज़ाहिर कलमा शरीफ पढ़ा है, बाकी अपना उसने बार बार यही इकरार किया है कि मैं मुसलमान हूँ और मुझे आप टाइम दें, मैं सारे प्रूफ लेके जो है वो जामिया नईमिया पहुँच जाऊँगा। अब ये हमारे जो हुक्काम बाला हैं ये भी उस वक्त हमारे साथ मौजूद थे। अभी इसी चीज़ पे जो है ना वो इक्तफ़ा हुआ है कि वो जामिया नईमिया आएगा, अपने सारे प्रूफ लेके आएगा। अगर उसके पास प्रूफ नहीं होते तो जो हम तहरीर देंगे, हम जो उसे इकबाल करवाएंगे वो करेंगे। अगर वो ये नहीं करता तो फिर उसके ऊपर जो है वो आईन पाकिस्तान, कानून पाकिस्तान, ताज़ीरात पाकिस्तान के मुताबिक उस पर एफ I R मुख्तलिफ़ थानों में जो है वो दर्ज की जाएंगी और कानून के मुताबिक उसको सज़ा दी जाएगी। और हम बहैसियत मुसलमान अपनी इस बहन जो है जिसने रिकॉर्डिंग करवाई है, सोशल मीडिया पे अपना पैगाम डाला है, हम हर तरह से इसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, इसको हुकूक दिलवाने के लिए हर तरह से हम जो है वो इसके साथ हैं। जी।
सर, इस दौरान अगर वो फरार हो जाता है तो इसका जिम्मेदार कौन है?
इस पे हमारे हुकाम बताएंगे फिर। अब
आप कैसी अजीब बात कर रहे हैं, फ़रार हो रहे हैं। उसने दस आदमियों के अल्लाह वालों की मौजूदगी में उसने कलमा पढ़ा, उसने।
ताजदार ख़त्म नबुव्वत। मोहतरम, बात यह है कि जो ही उनसे ये मामला हुआ तो उसने ये भी कहा है कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबुव्वत का दावा करे वो लानती है, वो लानती है, मिर्ज़ा भी लानती है। जो भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबुव्वत का दावा करे वो लानती है। बात यह है कि उसने ये कहा है कि मैं मुसलमान हूँ, बाकी मेरे बहन भाई सब कादियानी हैं, मैं मुसलमान हूँ, बाकी सब कादियानी। अल्हम्दुलिल्लाह उसने कहा कि मैं 2008 में मुसलमान हो चुका हूँ। बाकी मुझे ये मालूम नहीं था कि ये प्रूफ मैं साथ लेके आऊँ या अपना सर्टिफिकेट साथ लेके आऊँ, वो नहीं लाया, मैं लाता हूँ। अगर वो उस वक्त उसने कोई सर्टिफिकेट नहीं बनवाया या किसी ने नहीं बनाया तो जामिया नईमिया में आएगा, जामिया नईमिया में उलमा बैठे होंगे, जो हमारा अकीदा है, उसके मुताबिक अगर वो कलमा पढ़ता है और मिर्ज़े लानती का इनकार करता है तो हमें उसके साथ कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं, फिर वो हमारा मुसलमान भाई होगा। अगर ख़त्म नबुव्वत का इनकार करेगा, नबी मिर्ज़े कादियानी के मानने वाला होगा, तो फिर उस पर फिर उस पर बात सुनिए, गद्दारी मुल्क का भी मुकदमा दर्ज होगा और उस पर आईने पाकिस्तान की तजलील का भी मुकदमा होगा और हाँ तहीन मज़हब का भी मुकदमा होगा और उसने जो धोखाधड़ी दी है उसका भी मुकदमा होगा।
तो इन्हें मज़हब
हम अपनी बहन के साथ खड़े हैं, हम अपनी बहन के साथ खड़े हैं और उस वक्त तक खड़े हैं कि जब तक वो अपना कल का टाइम या वह अब अहकाम बाला की बात है कि वो कहाँ जाता कहाँ नहीं जाता। जब इनके पास पास बात पहुँची है, हमने उसको इनसे लेना है और किसी से नहीं लेना। ताजदार ख़त्म नबूवत।
आप तमाम अहबाब से ये गुजारिश है, आप तमाम अहबाब से ये गुजारिश है, जो मेरी बहनें भी हैं, मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, हमारे तहरीकी साथी हैं, सब अहबाब का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। यकीनन हम एक अज़ीम और बहुत अज़ीज़ काम के लिए हम यहाँ पे जमा हुए। आप पुरअमन तरीके से अपने अपने घरों को जाएँ, अल्लाह ताला हमारी इस खिदमत को अपनी पाक बारगाह में कबूल करे। आपस में राब्ते में रहिए, इन ताला आपको जो है ना वो ठंडी हवाएँ आएँगी और अल्लाह ताला हमारी हाज़िरी कबूल और मंजूर फरमाए। बहुत शुक्रिया।